पर्यावरण और पारिस्थितिकी के अंतर्गत इस अध्याय में हम जीवोम अर्थात बायोम का अध्ययन करेंगे। हिंदी में उसे जीवोम कहते हैं, इंग्लिश में बायोम। तो major biomes of the world. Biome क्या होता है? बायोम मतलब पृथ्वी पर अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जलवायु पाई जाती है, है ना। विषुवत रेखा के पास दूसरी जलवायु है, मध्य अक्षांशों में अलग जलवायु है और ध्रुवीय क्षेत्रों में एक दूसरी तरह की जलवायु पाई जाती है जिसे हम ध्रुवीय जलवायु कहते हैं। तो एक विशिष्ट प्रकार के जलवायु में कुछ विशिष्ट प्रकार के पौधों और वनस्पतियों की ही प्रजातियां पाई जाती हैं। जब जलवायु बदल जाती है तो पौधों और वनस्पतियों की प्रजातियां भी बदल जाती हैं। तो एक विशेष जलवायु क्षेत्र में, विशिष्ट जलवायु क्षेत्र में वनस्पतियों और जीवों जंतुओं से मिलकर बने पारिस्थितिकी को बायोम कहते हैं। हमने लिखा है निश्चित जलवायु क्षेत्र में। इसका मतलब है कि अगर जलवायु बदलेगा, मतलब हम किसी दूसरी जलवायु क्षेत्र में चले जाएं, तो दूसरी जलवायु क्षेत्र में जाने पर बायोम भी बदल जाएगा। दूसरे शब्दों में जीवों और वनस्पतियों की प्रजातियां भी चेंज हो जाएंगी। तो प्रत्येक तरह के जीवों और वनस्पतियों की प्रजातियों का एक निश्चित जलवायु क्षेत्र होता है और उस जलवायु क्षेत्र के अंदर कुछ निश्चित प्रकार के जीवों और वनस्पतियों की प्रजातियों की पारिस्थितिकी दिखाई देती है, उनका सह अस्तित्व दिखाई देता है। इस बायोम में जीव और वनस्पति एक दूसरे पर निर्भर होते हैं और उनका सह अस्तित्व चलता है। एक दूसरे के खिलाफ प्रति, एक दूसरे के प्रति वो प्रतिक्रिया भी करते हैं, एक दूसरे पर निर्भर भी रहते हैं और सह अस्तित्व के साथ रहते हैं। अगर एक बायोम में किसी दूसरी प्रजाति को छोड़ दिया जाए तो वो असंगत होगा। क्यों? क्योंकि प्रकृति ने प्रकृति ने प्रत्येक वनस्पति और जीव जंतु की प्रजाति को उस जलवायु में रहने के लिए अनुकूलतम बनाया है धीरे धीरे, है ना। तो उसमें असंगत जीव और वनस्पति की प्रजाति को हम डालेंगे तो पारिस्थितिकी तंत्र बिगड़ेगा धीरे धीरे। तो हमने बताया कि जलवायु बदलने पर बायोम भी बदल जाता है, यानी वनस्पतियों और जीवों की प्रजातियां भी चेंज हो जाती हैं। ठीक है। तो बायोम का निर्धारण जलवायु के अनुसार होता है, क्योंकि धरातल पर वनस्पतियों और प्राणियों के वितरण पर जलवायु का प्रभाव सबसे अधिक है। अब एक चीज और देखते हैं, क्या दो बायोम के बीच एक स्पष्ट सीमा रेखा होती है? मान लेते हैं हम एक दूसरे जलवायु क्षेत्र में गए, वहां दूसरा बायोम है, यहां दूसरा बायोम है और दूसरे जलवायु क्षेत्र में एक दूसरा बायोम है। तो क्या दो बायोम के बीच एक स्पष्ट सीमा रेखा होती है जिसके उस पार वनस्पतियों और जीवों की प्रजातियां दूसरे तरह की और इस सीमा रेखा के इस तरफ जीवों और प्रजातियों की वनस्पति की प्रजातियां दूसरे तरह की? ऐसा नहीं है। दो बायोम के बीच कोई स्पष्ट सीमा रेखा नहीं है जिसके उधर दूसरा बायोम और जिसके इधर दूसरा बायोम, ऐसा कोई सीमा रेखा नहीं होता है। वरन दो बायोम के बीच एक संक्रमण क्षेत्र होता है। इस संक्रमण क्षेत्र को हम माध्यमिक क्षेत्र कहते हैं। किन्हीं भी दो बायोम या दो पारिस्थितिक तंत्र के मध्य एक संक्रमण क्षेत्र होता है जिसे हम माध्यमिक क्षेत्र कहते हैं। इस माध्यमिक क्षेत्र में दोनों बायोम की विशेषताएं परिलक्षित होती हैं। कल्पना करिएगा, दो बायोम के बीच में जो संक्रमण क्षेत्र होता है उसमें दोनों बायोम की विशेषताएं परिलक्षित होती हैं, दिखाई देती हैं। अर्थात कहने का मतलब दोनों बायोम की वनस्पतियों और जीवों की प्रजातियां उस संक्रमण क्षेत्र में उपस्थित होती हैं। यानी दो बायोम के मध्य बदलाव धीरे धीरे होता है और उस बदलाव के क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? संक्रमण क्षेत्र या माध्यमिक क्षेत्र। इसे हम इकोटोन भी कहते हैं। ये पूछा जा चुका है, इसे लिख लीजिएगा। दो बायोम के मध्य संक्रमण क्षेत्र अथवा माध्यमिक क्षेत्र जिसमें दोनों बायोम की विशेषताएं दिखाई देती हैं उसे हम इकोटोन कहते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि बायोम होते कितने तरह के हैं। बायोम, बायोम के प्रकार, क्योंकि इन्हीं का आने वाले समय में अध्ययन करना है। ये काफी विस्तृत और व्यापक है, इसमें कई चीजें आपको दिखाई देंगी। सबसे पहले तो स्थलीय बायोम भी हो सकता है और जलीय बायोम भी हो सकता है। हम स्थलीय बायोम के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ेंगे? वन बायोम, घास बायोम, टुंड्रा बायोम, मरुस्थल बायोम। ये चार अलग-अलग तरह के स्थलीय बायोम हैं। अब वन बायोम को भी चार भागों में बांटते हैं। विषुवतीय वन बायोम, मानसूनी वन बायोम, रोम सागरी वन बायोम, भूमध्य सागरी भी कहते हैं इसे, भूमध्य सागरी वन बायोम, टैगा या कोणधारी वन बायोम। ये हो गया आपका स्थलीय बायोम। आने वाले समय में इन सभी का हम अध्ययन करेंगे। जलीय बायोम देखते हैं। जलीय बायोम में सागरी बायोम है, ओफ, जलीय बायोम में सागरी बायोम है, संक्रमणकालीन बायोम है, स्वच्छ जल बायोम है। संक्रमणकालीन जल बायोम का अर्थ है एक तरफ तो सागरी बायोम है, दूसरी तरफ स्वच्छ जल बायोम है जो भूमि के अंदर होता है। तो तट रेखा पर जहां पर सागरी खारा जल और स्वच्छ जल आपस में मिलते हैं उसे संक्रमणकालीन बायोम कहते हैं। इसके अंतर्गत संक्रमणकालीन बायोम के अंतर्गत हम आर्द्र भूमि, कच्छ और मैंग्रोव, ज्वार नदमुख का अध्ययन करेंगे। सागरी बायोम के अंतर्गत हम खुला समुद्र, प्रवाल भित्ति बायोम, बैरियर द्वीप बायोम और तट रेखा बायोम का अध्ययन करेंगे। स्वच्छ जल बायोम में हम स्थिर जल यानी तालाब और झील और बहता हुआ जल, नदी और झरना इत्यादि आते हैं। अध्ययन करने वाला सागरी बायोम और संक्रमणकालीन बायोम है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। कहां से? सबसे पहले हम स्थलीय बायोम के अंतर्गत वन बायोम को देखेंगे। क्लियर? वन बायोम, वन बायोम में सबसे पहला है विषुवत रेखी वर्षा वन बायोम या विषुवती वन बायोम भी कहते हैं, विषुवती वर्षा वन बायोम भी कहते हैं। विषुवती वर्षा वन बायोम कहाँ पाया जाएगा? विषुवत रेखा के 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य में विषुवती वर्षा वन बायोम पाया जाता है। इसकी विशेषताएं क्या है? विषुवत रेखा पर वर्ष भर सर्वाधिक तापमान, तापमान मिलता है, सूर्यातप की मात्रा अधिक होती है, उच्चतम धरातल पर यह उच्चतम तापमान का क्षेत्र है। अधिक तापमान, यहाँ पर औसत वार्षिक तापमान कितना होता है? 200 सेंटीमीटर, सॉरी सॉरी औसत वार्षिक तापमान 20 डिग्री सेल्सियस होता है। विषुवत रेखा पर औसत वार्षिक तापमान 20 डिग्री सेल्सियस होता है। तापमान अधिक है तो समुद्रों में वाष्पीकरण अधिक होगा, वाष्पीकरण अधिक होता है तो वर्षा अधिक होती है। विषुवत रेखा के सहारे साल भर वर्षा होती है, परिणाम स्वरूप यहाँ पर औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर होती है। अधिक वर्षा अधिक तापमान, हम पहले ही पढ़ा चुके हैं कि प्राथमिक उत्पादकता, प्राथमिक उत्पादक कौन है? वनस्पतियां प्राथमिक उत्पादक हैं जो सौरिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करके अपने लिए आहार बनाती हैं। ये स्वपोषित हैं, इन्हें हम प्राथमिक उत्पादक कहते हैं। तो जब किन्हीं क्षेत्रों में पेड़ पौधों का उत्पादन ज्यादा होता है तो उसे हम कहते हैं प्राथमिक उत्पादकता। क्लियर? तो स्वाभाविक रूप से प्राथमिक उत्पादकता कहाँ होती है? जहां पे सूर्यातप की मात्रा, सूर्य प्रकाश की मात्रा अधिक प्राप्त हो, वहां पे प्राथमिक उत्पादकता अधिक होती है। यानी ऐसे क्षेत्रों में जहां सूर्य प्रकाश पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है और वर्षा पर्याप्त हो रही है, ऐसे क्षेत्रों में पेड़ पौधों के विकास और वृद्धि की अनुकूलतम दशाएं पाई जाती हैं। ऐसे ही क्षेत्रों में वनस्पतियों का विकास सर्वाधिक होगा। सूर्य प्रकाश भी पर्याप्त है और वर्षा भी पर्याप्त हो रही है। परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में वर्षा वनों का विकास हुआ है। ये बहुत ही घने होते हैं। तो इन क्षेत्रों में बहुत ही सघन वनों का विकास हुआ है। इन क्षेत्रों की प्राथमिक उत्पादकता काफी अधिक होती है। जैसे वर्षा वन कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में पाए जाते हैं, विशेषकर ब्राजील में, अमेजन नदी के बेसिन में, अमेजन नदी की घाटी में, उसे हम कहते हैं ब्राजील के वर्षावन को हम क्या कहते हैं? अमेजन। अफ्रीका में जायरे नदी के सहारे कांगो का वर्षावन पाया जाता है, यह भी विषुवत रेखा पर है। अफ्रीका में विषुवत रेखा के सहारे कांगो, दक्षिण अमेरिका में विषुवत रेखा के सहारे अमेजन, एशिया में विषुवत रेखा के सहारे जावा सुमात्रा द्वीपों पर। भारत में विषुवत रेखा नहीं गुजरता है, लेकिन भारत का जो प्रायद्वीपीय छोर है, दक्षिणी हिस्सा है, वो विषुवत रेखा के अधिक नजदीक है, इसलिए भारत के दक्षिणी क्षेत्रों में भी तापमान ऊंचा रहता है। सूर्यातप, सूर्य प्रकाश की अधिक मात्रा प्राप्त होती है। साथ ही बंगाल की खाड़ी शाखा और अरब सागर शाखा से पर्याप्त मात्रा में मानसूनी वर्षा प्राप्त हो जाती है। इसलिए भारत के उन क्षेत्रों में जहां तापमान अधिक है और वर्षा की मात्रा 200 सेंटीमीटर से अधिक प्राप्त होती है और तापमान भी 20 डिग्री सेल्सियस से ऊंचा रहता है, ऐसे क्षेत्रों में कौन कौन है? पश्चिमी घाट, असम और अंडमान निकोबार। पश्चिमी घाट, असम और अंडमान निकोबार, इन क्षेत्रों में भी वर्षावनों का पर्याप्त विकास हुआ है। तो भारत विश्व में वर्षावन कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? अमेजन, कांगो, जावा सुमात्रा, भारत में पश्चिमी घाट, असम और अंडमान निकोबार। दो ब्राजील में इन वनों को हम क्या कहते हैं? अमेजन में, अमेजन के जंगल को हम क्या कहते हैं? सेलवास नाम दिया गया है। सेलवास नाम से क्या मतलब है? विषुवत रेखी वर्षावन। आप समझ में आया कि विषुवत रेखी वर्षावन क्यों है? क्योंकि यहाँ पर तापमान तापमान भी अधिक है और वर्षा भी पर्याप्त होती है। ये कहाँ पाया जाता है? विषुवत रेखा से 10 डिग्री उत्तरी और 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य इस बायोम का विकास हुआ है, क्योंकि यहाँ विशिष्ट प्रकार की जलवायु पाई जाती है। नेक्स्ट, इस बायोम की प्राथमिक उत्पादकता सर्वाधिक है। प्राथमिक उत्पादकता क्यों सर्वाधिक है? क्योंकि जल भी है और प्रकाश भी है, इसलिए ढेर सारे पेड़ पौधों का विकास हुआ है। न केवल पेड़ पौधों बल्कि विभिन्न प्रकार के जीवों और जंतुओं की प्रजातियों का भी यहाँ पे खूब विकास हुआ है, क्योंकि यहाँ पे आहार की कमी नहीं है। प्राथमिक उत्पादकता मतलब पेड़ पौधे और जीव जंतुओं के लिए वही भोजन है। तो पेड़ पौधों को शाकाहारी खाएँगे, शाकाहारियों को मांसाहारी खाएँगे। चूंकि यहाँ भोजन की उपलब्धता खूब है, इसलिए विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं का विकास हुआ है। जो वर्षा वन बायोम है यानी विषुवतीय वन बायोम, वो पृथ्वी के केवल तेरह प्रतिशत क्षेत्रफल पर है, लेकिन विश्व की कुल प्राथमिक उत्पादकता का चालीस परसेंट यही पाया जाता है। विश्व के कुल क्षेत्रफल का वर्षा वन बायोम केवल तेरह प्रतिशत है। मतलब अफ्रीका का वन बायोम ले लिया जाए, वर्षा वन बायोम, दक्षिण अमेरिका का, जावा सुमात्रा का और भारत जैसे कुछ देशों का, तो विश्व भर में विषुवतीय वन बायोम का क्षेत्रफल केवल तेरह प्रतिशत है, जबकि विश्व की कुल प्राथमिक उत्पादकता का मतलब आप समझ रहे हैं ना, प्राथमिक उत्पादकता का मतलब पेड़ पौधों और वनस्पतियों की उत्पादकता, और विश्व की कुल प्राथमिक उत्पादकता का 40 परसेंट केवल वर्षा वनों में पाया जाता है। ये सभी प्रकार के वनों में सबसे अधिक घने होते हैं और सर्वाधिक जीव भार भी इन्हीं वनों में पाया जाता है। जीव भार मतलब वनस्पतियों और जीवों जंतुओं का जो शुष्क भार होता है, अगर हम पानी को हटा दें, वनस्पतियों और जीव जंतुओं में से हम पानी को हटा दें, उनका जो शुष्क भार होता है तो उसे हम जीव भार कहते हैं। तो सर्वाधिक जीव भार वाला बायोम है। स्वाभाविक रूप से वनस्पतियां ज्यादा हैं, प्राणियों की प्रजातियों की संख्या ज्यादा है, तो जीव भार भी यहाँ पर अधिक होगा। यहाँ पर जैव विविधता सर्वाधिक पाई जाती है, यानी जीवों और वनस्पतियों की प्रजातियों की विविधता यहाँ पर काफी अधिक है। यहाँ पर कुछ आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण वृक्षों का विकास हुआ है, जैसे महोगनी, रोजवुड, आबनूस, रबड़, सिनकोना, ताड़ और नारियल। ध्यान रखिए, जो वर्षा वन बायोम है यानी विषुवतीय वन बायोम, यहाँ के वृक्ष की लकड़ियां मुलायम नहीं होती हैं बल्कि कठोर होती हैं। तो ज्यादातर जो वर्षा वन बायोम है वो आर्थिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण नहीं होता है। ज्यादातर आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण वन टैगा वन होता है, शीतोष्ण वन, टैगा शीतोष्ण या कोणधारी वन भी कहते हैं। कोणधारी वन या टैगा वन की लकड़ियां मुलायम है, इसलिए आर्थिक दृष्टि से ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिनके बारे में हम थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे। लेकिन वर्षा वन यानी विषुवतीय वर्षा वनों की जो लकड़ियां होती हैं वो आर्थिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण नहीं होती। कुछ महत्वपूर्ण लकड़ियों के नाम यहाँ पे लिख दिए गए हैं जो आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यहाँ पर सूर्य प्रकाश में प्रतिस्पर्धा होती है, क्योंकि बहुत घना है, घना है तो हर पेड़ ऊपर आना चाहता है ताकि सूर्य प्रकाश प्राप्त कर सके। तो सूर्य प्रकाश प्राप्त करने के लिए वनस्पतियों में प्रतिस्पर्धा होती है, हर पेड़ ऊपर आना चाहता है ताकि सूर्य प्रकाश प्राप्त कर सके, इसलिए वृक्षों और झाड़ियों के तीन स्तर पाए जाते हैं। सबसे सबसे ऊपरी स्तर पर लंबे और विशाल वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे महोगनी, रोजवुड, आपनूस, ये सबसे ऊपरी स्तर पर पाए जाते हैं। उसके नीचे अधिपादप पाए जाते हैं, जो बड़े वृक्षों के नीचे थोड़ा बहुत धूप आ जाती है तो उसे प्राप्त कर लेते हैं। बड़े वृक्षों के नीचे थोड़ा बहुत धूप आ जाती है तो ये उसे प्राप्त कर लेते हैं। इन्हें हम एपिफाइट्स कहते हैं। लियाना नामक लताएं अमेजन और कांगो में पाई जाती हैं। ये लताएं भी प्रतिस्पर्धा करने के लिए पेड़ों के तनों के सहारे ऊपर उठने का प्रयास करती हैं। पेड़ों के तनों को पकड़ लेती हैं और गोल गोल घूमते हुए ऊपर आने का प्रयास करते हैं। इन्हें हम लियानास कहते हैं। लियानास नामक लताएं ये धरातल से उठती हैं और ऊपर की ओर उठती चली जाती हैं। तो यहाँ पर वृक्षों और झाड़ियों के तीन स्तर पाए जाते हैं। इन तीनों स्तरों के परिणाम स्वरूप यहाँ सूर्य प्रकाश धरातल पर नहीं पहुंच पाता, क्योंकि जंगल काफी घना हो जाता है और प्रत्येक पौधा ऊपर उठने का प्रयास करता है। तो सूर्य की रोशनी धरातल तक नहीं पहुंचती, परिणाम स्वरूप सूर्य की रोशनी के लिए प्रतिस्पर्धा शुरू हो जाती है। यही कारण है कि वनस्पतियां साल भर यहाँ पर बढ़ती रहती हैं। इस प्रतिस्पर्धा का परिणाम क्या है कि वनस्पतियों में साल भर वृद्धि होती रहती है। वनस्पतियों में साल भर वृद्धि मतलब प्राथमिक उत्पादकता ज्यादा, क्योंकि वनस्पतियां साल भर बढ़ती रहती हैं। क्यों? क्योंकि पानी भी है और प्रकाश भी है। तो चूंकि यहाँ प्राथमिक उत्पादकता अधिक है, इसलिए प्राणियों को भोजन के लिए प्रवास नहीं करना पड़ता। जिन क्षेत्रों में प्राथमिक उत्पादकता पर्याप्त नहीं होती या मौसमी होती है, मतलब बारिश हुई तो प्राथमिक उत्पादकता आ गई, मतलब हरे भरे पेड़ पौधे आ गए, लेकिन बारिश के बाद के मौसम में जब हरे भरे पेड़ पौधे सूख जाते हैं तो ऐसे ऐसे क्षेत्रों, ऐसे जलवायु क्षेत्रों में, मैं बता रहा हूँ, ऐसे जलवायु क्षेत्रों में जहाँ तापमान पर्याप्त नहीं होता या फिर वर्षा पर्याप्त नहीं होती है, वहाँ पर वृक्ष मौसमी रूप में हरे भरे होते हैं, साल भर हरे भरे नहीं होते हैं। तो जब वृक्ष सूख जाते हैं या उनमें प्राथमिक उत्पादकता की कमी आ जाती है, पत्तियां गिर जाती हैं, तो ऐसे क्षेत्रों में जीवों की प्रजातियां प्रवास करती हैं, खासकर जो शाकाहारी होती हैं। बड़े पैमाने पर उनको प्रवास करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि घास सूख गए हैं, घास सूख गए हैं तो खाएंगे क्या? तो आपने डिस्कवरी या एनिमल प्लेनेट में देखा होगा कि प्रकृति किस तरह से खेल खेलती है। आपने देखा होगा विल्डरबीस्ट जब अफ्रीका के सवाना में होते हैं, जब वहां पे ये घास चढ़ जाते हैं, बचा खुचा घास भी जब चढ़ जाते हैं, क्योंकि जब सूखे का मौसम आता है तो सूखे के मौसम में ये प्रवास करते हैं। सूखे के मौसम में जब प्रवास करते हैं तो रास्ते में नदियां पड़ती हैं।
यानी जब ये चरते रहते हैं वहां पर इनका शिकार शेरों द्वारा कर लिया जाता है, और जब ये प्रवास करते हैं तो रास्ते में नदियां पड़ती हैं। नदियों में मगरमच्छों को पता है कि किस मौसम में ये प्रवास करते हैं। क्यों? क्योंकि उसी मौसम में वहाँ सूखा पड़ता है, तो मगरमच्छों को आदत पड़ गई है, वो उसी मौसम में हजारों की संख्या में नदियों में आ जाते हैं और इंतजार करते हैं कि इसी रास्ते से विल्डरबीस्ट गुजरेंगे। जैसे ही विल्डरबीस्ट गुजरेंगे वो उन पर आक्रमण कर देते हैं और हजारों की संख्या में विल्डरबीस्ट वहां पर मारे जाते हैं। प्रवास यानी प्रवास करना विल्डरबीस्ट जो शाकाहारी जीव होते हैं उनके लिए खतरे का बड़ा सबब बनता है। हजारों की उसमें मौत हो जाती है, या तो भूख के चलते या मगरमच्छ का शिकार होने के चलते। लेकिन अमेजन के जीवों को इसका सामना नहीं करना पड़ता। अमेजन में साल भर प्राथमिक उत्पादकता पर्याप्त मात्रा में होती है, जिससे यहाँ के जीवों को प्रवास नहीं करना पड़ता। अमेजन के वर्षावनों में क्या है कि साल भर वर्षा होती है, विषुवत रेखा के सहारे है, साल भर वर्षा होती है। जैसे अमेजन का वर्षावन ले लेते हैं, विषुवत रेखा गई है ब्राजील से बीचों बीच, इसके पूरब में क्या है, अटलांटिक महासागर है। अटलांटिक महासागर क्या है, आईटीसीजेड का क्षेत्र है, पर्याप्त वहां पे वाष्पीकरण होता रहता है विषुवत रेखा के सहारे। वो सारा का सारा वाष्प बादल बन के कहाँ बरसता है, अमेजन की घाटी में बरस जाता है। तो ज्यादा वर्षा के चलते क्या होता है कि जो मानसून विषुवतीय वर्षावन होते हैं उनमें मिट्टी का निक्षालन हो जाता है। मिट्टी के निक्षालन से मतलब है कि जब वर्षा होती है तो मिट्टी के जो खनिज पोषक तत्व होते हैं वो रिस कर मिट्टी के निचले स्तरों में चले जाते हैं और पेड़ों की जड़ों को सुलभ नहीं हो पाते, प्राप्त नहीं हो पाते, क्योंकि नीचे चले जाते हैं। तो ऐसी मिट्टी को हम निक्षालित मृदा कहते हैं। ऐसी मिट्टी ज्यादातर लाल कलर की हो जाती है। इसे लाल कलर की क्यों हो जाती है? क्योंकि सूर्य प्रकाश बहुत पड़ता है तो जल के लाल हो जाती है मिट्टी। तो ऐसी मिट्टी को हम लेटराइट मिट्टी भी कहते हैं। तो वर्षावनों में ज्यादातर लेटराइट मिट्टी पाई जाती है जिसमें खनिज तत्वों का अभाव होता है, यानी ऐसी मिट्टी पोषक तत्वों का अभाव पाया जाता है। आप सोच रहे होंगे कि तब इतने हरे भरे जंगल कहाँ से हो गए, मैं बता रहा हूँ, ये प्रकृति द्वारा लंबे समय तक किए गए प्रयास का परिणाम है। यही कारण है कि अगर जंगलों में आग लग जाए, वर्षावनों में अगर आग लग जाए, जैसे अमेजन के जंगल में अभी कुछ दिन पहले आग लगा, तो आग लगने के बाद खतरा ये होता है कि फिर से ये हरे भरे जल्दी नहीं हो पाएंगे। या तो इंसानों द्वारा सुनियोजित तरीके से इनको जला दिया जाए या प्राकृतिक कारणों से आग लग जाए या इनकी कटाई कर दिया जाए, तो ये फिर से शीघ्र हरे भरे नहीं हो पाते हैं। क्यों? क्योंकि मिट्टी में पोषक तत्वों का अभाव होता है। तो ये इनके सामने खतरा है कि अगर इनका विनाश हुआ तो ये शीघ्र हरे भरे नहीं हो पाएंगे। मानसूनी वन बायोम देखते हैं। मानसूनी शब्द का मतलब होता है कि वर्षा मौसमी होती है, मौसम के साथ हवाओं की दिशा बदल जाती है। जिन क्षेत्रों में मौसम के साथ हवाओं की दिशा पूरी तरह विपरीत हो जाती है उन्हें हम मानसूनी जलवायु वाला देश कहते हैं। ऐसे मानसूनी जलवायु वाले क्षेत्रों में जो वनस्पतियों और जीवों की प्रजातियां पाई जाती हैं उन्हें हम मानसूनी वन बायोम कहते हैं। यानी छह महीने स्थल खंड से समुद्र की ओर हवा चलती है और छह महीने समुद्र से स्थल खंड की ओर हवा चलती है। जो हवा स्थल खंड से समुद्र की ओर जाती है उससे वर्षा नहीं होती है। वर्षा उस हवा से होती है जो समुद्र से स्थल खंड की तरफ आती है, उससे वर्षा होती है। परिणाम स्वरूप ऐसे क्षेत्रों में साल भर वर्षा नहीं होती, वर्षा मौसमी होती है, यानी वर्षा की कम मात्रा प्राप्त होती है, सीमित वर्षा होती है। ज्यादातर वृक्ष क्या होते हैं? पर्णपाती होते हैं। यहाँ पर इन इसे हम क्या कहते हैं? पर्णपाती वन बायोम भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि शुष्क मौसम में जो वृक्ष होते हैं शुष्कता से बचने के लिए, ताकि वाष्पीकरण ना हो, पत्तियां क्या करती हैं? पत्तियां वाष्पोत्सर्जन का यंत्र होती हैं, वाष्पीकरण का यंत्र होती हैं, वो हमेशा पेड़ के पानी को ऊपर उड़ाती रहती हैं। तो वाष्पोत्सर्जन द्वारा मृत होने से बचने के लिए पेड़ क्या होते हैं? अपनी पत्तियों को यहाँ पर गिरा देते हैं। ऐसे क्षेत्रों में विशेष रूप से शीत ऋतु के अंत में पत्तियां गिराते हैं। कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं? शीशम, सागौन, बांस, जामुन, महुआ, आम, बरगद, पीपल, ये सब, नीम, नीम भी आ जाएगा, नीम, बरगद, पीपल यहाँ के प्रमुख रूप से वृक्ष होते हैं। ये वृक्ष का सबसे विरल बायोम है, विश्व का सबसे विरल बायोम है। ज्यादातर मानसूनी वन बायोम में मानव जनसंख्या का खूब विकास हो गया है, है ना, इसलिए वृक्षों की कटाई खूब हुई है, है ना। तो मानसूनी वन बायोम में जो मानसूनी वनों का जो आवरण है वो काफी, पर्णपाती वनों का आवरण उसमें काफी कमी आई है, काफी विरल पाए जाते हैं। ये विश्व के सबसे डिस्टर्ब वन बायोम है। सबसे डिस्टर्ब मतलब सबसे हस्तक्षेप किए गए, विश्व के सबसे हस्तक्षेप किए गए वन बायोम मानसूनी वन बायोम है। रूम सागरी वन बायोम, रूम सागरी मतलब भूमध्य सागरी। भूमध्य सागरी क्षेत्रों में जो जलवायु पाई जाती है उसे हम भूमध्य सागरी जलवायु कहते हैं। भूमध्य सागरी जलवायु की विशेषता क्या है? ये महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में 30 से 45 अंश अक्षांशों के मध्य पाए जाते हैं। सभी महाद्वीप आप देख सकते हैं, चाहे उत्तर अमेरिका हो, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप हो, यूरोप हो, है ना, ऑस्ट्रेलिया हो, सभी महाद्वीपों का पश्चिमी तट देखिए, क्लियर। और दोनों गोलार्धों में, दोनों गोलार्धों में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में 30 से 45 अंश अक्षांश के मध्य रोम सागरी जलवायु अर्थात भूमध्य सागरी जलवायु पाई जाती है। यहाँ पर वनस्पतियों और जीवों की जो प्रजातियां हैं उसे हम रोम सागरी बायोम कहते हैं, वन बायोम कहते हैं, रोम सागरी वन बायोम कहते हैं। यहाँ की विशेषता है कि वर्षा केवल जाड़े में होती है, गर्मी में सूखा रहता है। भूमध्य सागरी जलवायु की विशेषता क्या है, आपसे पूछा भी जा सकता है अलग से भी प्रीलिम में, कि निम्नलिखित में से किस जलवायु में जाड़े में वर्षा होती है? तो आप कहेंगे भूमध्य सागरी, पश्चिमी तट पर है ये। महाद्वीपों के पश्चिमी तट पर 30 से 45 अंश अक्षांशों के मध्य है। यहाँ पर केवल जाड़े शीत ऋतु में वर्षा होती है और वर्षा केवल शीतोष्ण चक्रवातों से होती है। आपने पहले भी पढ़ा होगा कि पछुआ पवन की पेटी में शीतोष्ण चक्रवातों से वर्षा होती है। क्यों? क्योंकि शीतल वायु राशि और उष्ण वायु राशि आगे बढ़ते हैं और पछुआ पवन की पेटी में आपस में मिल जाते हैं। दोनों के मिलने से शीतोष्ण चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। तो शीतोष्ण चक्रवात पछुआ पवन की पेटी में ही उत्पन्न होते हैं, इसलिए अधिकतर देशों में जो होने वाली वर्षा है वो शीत ऋतु में शीतोष्ण चक्रवातों से होती है। यहाँ पर वर्षा अधिकतम 75 सेंटीमीटर वार्षिक से कम ही होती है। यहाँ के प्रमुख वृक्ष लिखे हुए हैं oak, birch, chestnut, maple, walnut, चीड़, जैतून। जैतून यहाँ का आर्थिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण पौधा है, इसका आर्थिक मूल्य काफी अधिक होता है। यूरोप में जैतून का उत्पादन ज्यादा होता है। इसके अलावा रोम सागरी जलवायु वाले क्षेत्रों में रसदार फलों का उत्पादन खूब होता है। ये बायोम जो है रसदार फलों के वृक्षों के लिए जाना जाता है। उदाहरण के लिए इस बायोम में अंगूर, अनार, नाशपाती और नींबू, नारंगी जैसे रसदार फलों के वृक्ष खूब उगते हैं। इन वनों को हम चैपरल भी कहते हैं। जो यहाँ पे रोम सागरी वन लिखा वन बायोम है, इसको हम चैपरल भी कहते हैं, स्थानीय नाम दिया जाता है। टैगा या कोणधारी वन। इसके बाद हम टैगा वन देखते हैं। टैगा वन उत्तरी ध्रुव के दक्षिण में, आप एटलस में अगर ध्यान से देखेंगे तो एक लाइन गुजरती है, साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश जिन भी महाद्वीपों से होकर जाती है उसी के आसपास का क्षेत्र है। मतलब एकदम लाइन के साथ साथ तो नहीं, उसके थोड़ा उत्तर में थोड़ा दक्षिण में टैगा वनों का विस्तार है। ये लाइन कहाँ कहाँ से गुजरती है? उत्तरी अमेरिका में कनाडा से, यूरोप में, यूरोप में स्पेशली नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन से आप देखेंगे तो साढ़े छाछठ डिग्री होकर गुजरती है। इसके अलावा एशिया महाद्वीप में जो साइबेरिया वाला क्षेत्र है, है ना, साइबेरिया मतलब कि रूस में यूराल पर्वत के पूरब में, यूराल पर्वत के पूरब में रूस का जो भाग है उसे साइबेरिया कहते हैं। क्लियर? तो पूरा साइबेरिया से होकर गुजरती है। इन सभी क्षेत्रों में टैगा वनों का विस्तार है। इसकी विशेषता क्या है? तो किसी वन का की जो विशेषता होती है वो वातावरण के हिसाब से होती है। यहाँ का वातावरण पहले देख लेंगे तब वनों की विशेषता समझ में आएगी। ये उत्तरी ध्रुव के पास का क्षेत्र है बिल्कुल, इसलिए बहुत ठंडा क्षेत्र है, शीतल क्षेत्र है। यहाँ पे वार्षिक तापांतर बहुत ज्यादा होता है। सभी प्रकार के वन बायोम में, सभी प्रकार के वन बायोम में सबसे ज्यादा वार्षिक तापांतर सबसे ज्यादा इन्हीं वनों में पाया जाता है। वार्षिक तापांतर का अर्थ है ग्रीष्म ऋतु के सबसे गर्म महीने का तापमान और शीत ऋतु के सबसे ठंडे महीने के तापमान के बीच जो अंतर है, सबसे गर्म महीना और सबसे ठंडे महीने के तापमान के अंतर को हम <coughs> वार्षिक तापांतर कहते हैं। तो उत्तरी ध्रुव के पास है तो गर्म महीना तो बहुत ज्यादा गर्म नहीं रहेगा। गर्म महीना में का अधिकतम तापमान यहाँ 10 डिग्री सेल्सियस होता है, अधिकतम तापमान है ये। न्यूनतम तापमान चला जाता है माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। जाड़े की ऋतु का न्यूनतम तापमान यहाँ पे माइनस चालीस चला जाता है। तो वार्षिक तापांतर अधिक है तो ठंडी बहुत यहाँ कड़ाके की पड़ती है। जो वर्षा होती है ज़्यादातर बर्फबारी के रूप में होती है, जलबूंदों के रूप में वर्षा यहाँ पर नहीं हो पाती। परिणाम स्वरूप यहाँ पर कोणधारी वनों का विकास हो गया है। बर्फबारी ज़्यादा होती है तो उससे बचने के लिए कोणधारी वनों का विकास हो गया ताकि वृक्षों के ऊपर बर्फ टिकने न पाए। इसके अलावा यहाँ की पत्तियां भी नुकीली होती हैं। कोणधारी वृक्षों की जो पत्तियां हैं, टैगा वनों की पत्तियां नुकीली होती हैं ताकि उन पर बर्फ न टिक पाए पत्तियों पर। साथ ही यहाँ पर बारिश कम होती है। उत्तरी ध्रुव के पास समुद्र ठंडा होता है, समुद्र ठंडा है तो वाष्पीकरण नहीं होगा, वाष्पीकरण नहीं होगा तो बारिश नहीं होगी। तो पत्तियां नुकीली हो गई हैं ताकि वाष्पीकरण कम हो पाए। पत्तियां थोड़ी मोटी होती है और नुकीली होती हैं ताकि उनमें वाष्पीकरण न हो पाए, कठोर पत्तियां होती हैं। वाष्पीकरण होगा तो बारिश पर्याप्त होती नहीं है, अनावश्यक वाष्पीकरण होगा तो पौधे मृत हो जाएंगे। तो अपने आप को बचाने के लिए पत्तियां नुकीली हो गई हैं। जहां पे आपने पढ़ा था कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का क्षेत्रफल दुनिया के तेरह प्रतिशत पर है, क्षेत्रफल पर है, जबकि उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता विश्व का चालीस प्रतिशत है। यानी विश्व में अगर सौ इकाई प्राथमिक उत्पादकता है, प्राथमिक उत्पादकता मतलब हरे भरे वृक्षों वनस्पतियों का प्रोडक्शन। प्राथमिक उत्पादन उत्पादक कौन होते हैं? हरी पत्ती वाले पौधे, उन्हें प्राथमिक उत्पादक क्यों कहते हैं? क्योंकि वो सूर्य की ऊर्जा को आहार ऊर्जा में बदल देते हैं, तो उन्हीं की उत्पादकता को हम प्राथमिक उत्पादकता कहते हैं। तो जहां पर विषुवतीय वर्षावन तेरह प्रतिशत क्षेत्रफल पर होते हुए भी विश्व की चालीस प्रतिशत शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता पैदा करते हैं, वहीं टैगा वनों के साथ इसका ठीक उल्टा है। टैगा वनों का क्षेत्रफल सभी प्रकार के वन बायोम में सबसे ज्यादा है। सभी प्रकार के वन बायोम में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल टैगा वनों का है। क्यों ज्यादा क्षेत्रफल है? क्योंकि जिन क्षेत्रों में ये पाया जाता है वहां पे ज्यादातर महाद्वीप हैं। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, यूरोप, एशिया, है ना, एशिया जो कि सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो ये आर्कटिक वृत्त आप देखिए महाद्वीपों पर होकर गुजर रही है, जबकि विषुवत रेखीय वर्षावन वहां पर क्या है, महाद्वीपों की कमी है। विषुवत रेखा ज्यादातर महासागरों से होकर गुजर रहा है, इसलिए उसका क्षेत्रफल केवल तेरह प्रतिशत है, जबकि टैगा वनों का क्षेत्रफल लगभग चालीस प्रतिशत है।
तो इनका सर्वाधिक विस्तार है, लेकिन जैव विविधता और प्राथमिक उत्पादकता के मामले में टैगा वन पिछड़े हुए हैं। क्यों? क्योंकि साढ़े तेईस, साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास सूर्य का प्रकाश भी कम मिलता है और वहाँ ठंडा होने के चलते बारिश भी कम होती है। इसके चलते कम प्रकाश, कम वर्षा, इसके चलते वहाँ पर प्राथमिक उत्पादकता न्यूनतम पाई जाती है। क्लियर? जबकि इनका क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है। टैगा वन मुलायम लकड़ी के भंडार हैं, इसलिए विशेष रूप से जाने जाते हैं। यहाँ पे लकड़ियाँ मुलायम होती हैं, जैसे वर्षावनों, विषुवतीय वर्षावन की जो लकड़ियाँ होती हैं वो कठोर होती हैं, बहुत ज़्यादा आर्थिक उपयोग नहीं होता उनका, आर्थिक महत्व की नहीं होती हैं। लेकिन टैगा वनों की जो लकड़ियाँ हैं मुलायम होती हैं, इसलिए उनसे फर्नीचर निर्माण, इमारत निर्माण, कागज़ निर्माण और विविध प्रकार के उद्योगों में ऐसी लकड़ियों का उपयोग ज़्यादा हो पाता है, इसलिए आर्थिक महत्व होता है इन लकड़ियों का। घास प्रदेश बायोम, घास प्रदेश के बारे में देखते हैं। दुनिया के जिन क्षेत्रों में वर्षा कम होती है वहाँ पर वनस्पतियों की उगने के लिए अनुकूल वातावरण नहीं पाया जाता है। ऐसे क्षेत्रों में घासों के उगने के लिए अच्छा माहौल मिलता है। हाँ, वर्षा इतनी कम नहीं होती है कि मरुस्थल बन जाए, जैसे सहारा, सहारा में बिल्कुल ही वर्षा नहीं होती तो वहाँ घास मैदान नहीं है, वो पूरा मरुस्थल है। लेकिन जब वर्षा हो लेकिन मिनिमम हो, न्यूनतम हो, तो ऐसे क्षेत्रों में और साथ ही वर्षा भी कम हो और साथ ही वाष्पीकरण भी अधिक हो, जमीन से वाष्पीकरण जब अधिक होता है यानी धूप पड़ती है, तो ऐसे क्षेत्रों में घास के उगने के लिए अनुकूलतम माहौल होता है। परिणाम स्वरूप ऐसे क्षेत्रों में घास के मैदान बन जाते हैं जिसमें कहीं-कहीं पर झाड़ियां पाई जाती हैं, बीच-बीच में झाड़ियां रहेंगी लेकिन ज़्यादातर घास का मैदान होगा। पृथ्वी के 20% क्षेत्रफल पर घास बायोम का विस्तार है। यहाँ पर वनों का विकास नहीं हो पाया है, कहीं-कहीं छोटी-छोटी झाड़ियां मिलती हैं। घास बायोम को तापमान के आधार पर दो भागों में बांटते हैं, उष्णकटिबंधीय घास बायोम और शीतोष्ण घास बायोम। विषुवत रेखा के पास है तो उष्णकटिबंधीय घास बायोम, विषुवत और ध्रुवीय क्षेत्रों के मध्य में है, बीच वाले भाग में, विषुवत एक तरफ विषुवत बीच में और किनारे पर ध्रुव, उसके बीच वाले भाग में जो घास मैदान होता है, मतलब न शीतल न उष्ण, शीतल और उष्ण के बीच में जो होता है उसे शीतोष्ण कहते हैं। तो वहां के घास मैदान को शीतोष्ण कहते हैं। सबसे पहले हम इसे देखेंगे। विषुवत रेखा के दोनों तरफ, विषुवत रेखा के दोनों तरफ, भाई विषुवत रेखा पर क्या है? विषुवत रेखा पर हरे भरे वर्षावन पाए जाते हैं, वर्षा भी ज्यादा है, तापमान ज्यादा है। लेकिन जैसे ही हम विषुवत रेखा के थोड़ा उत्तर और थोड़ा दक्षिण में जाएंगे, जैसे हम विषुवत रेखा के थोड़ा उत्तर में जाएंगे, ऐसे बाहरी क्षेत्रों में, ये देखिए बीच में तो विषुवत रेखी वर्षावन है, लेकिन जैसे ही हम विषुवत रेखी वर्षावनों से उत्तर और दक्षिण में जाएंगे तो वर्षा की मात्रा अचानक से घट जाती है, जबकि सूर्य प्रकाश काफी तीव्र होता है। सूर्य प्रकाश अच्छी खासी मात्रा मिल रहा है, यानी वाष्पीकरण तो हो रहा है लेकिन वर्षा नहीं हो रही है। तो वर्षावनों के उत्तर और दक्षिण में जाने पर वर्षा की मात्रा अचानक से काफी घट जाती है। परिणाम स्वरूप ऐसे क्षेत्रों में बड़े वृक्षों का विकास नहीं हो पाता। विषुवत रेखीय क्षेत्रों के दोनों तरफ विश्व कठोर झाड़ियों वाले मैदान पाए जाते हैं, कठोर कठोर और लंबे घास के मैदान पाए जाते हैं। ऐसे मैदानों में जो घास होती है कठोर होती है, लंबी लंबी होती है, कठोर लंबे घास के मैदान पाए जाते हैं। अफ्रीका में कांगो का जो वर्षावन है, विषुवत रेखा के सहारे, अफ्रीका में कांगो वर्षावन के दोनों तरफ यानी चारों तरफ सवाना घास मैदान का विस्तार है। यानी जहां भी वर्षावन होगा विषुवत रेखी क्षेत्रों में ही, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, देखिए समझिए, विषुवत रेखा के दोनों तरफ, तो विषुवत रेखा के ही दोनों तरफ रहेगा, कहीं अन्य जगह पे नहीं रहेगा। तो अफ्रीका में कांगो वर्षावन के चारों तरफ सवाना घास बायोम का विस्तार है। अफ्रीका में इसे सवाना कहते हैं या पार्कलैंड भी कहते हैं, और ब्राजील में कैंपोस कहते हैं, वेनेजुएला में लानोस कहते हैं। ब्राजील और वेनेजुएला में क्यों पाया जाता है, यहां भी देख लीजिए। जब आप मैप देखेंगे तो मैप में ब्राजील देखिए, ब्राजील में बीचों बीच विषुवत रेखा गई है, वहां पर अमेजन का जंगल पाया जाता है, चारों तरफ हरा भरा, हम्म अमेजन का जंगल है चारों तरफ हरा भरा, और उसके ये अमेजन है ना, जिसको हम क्या कहते हैं, सेलवास कहते हैं, उसके चारों तरफ क्या है ये, उसके चारों तरफ सवाना का जंगल है, सवाना का घास मैदान है, है ना। यानी विषुवत रेखी वर्षावन के चारों तरफ जहां वर्षा की मात्रा अचानक घट जाती है वहां सवाना घास बायोम पाया जाता है। कठोर लंबी घास की झाड़ियां होती हैं या कठोर और लंबे घास के मैदान पाए जाते हैं। क्लियर? तो जहां भी वर्षावन है उसके चारों तरफ ये पाए जाते हैं। तो ब्राजील के वर्षावनों के उत्तर में वेनेजुएला है और दक्षिण में ब्राजील का पठार है। तो उत्तर में वेनेजुएला में जो सवाना क्षेत्र है उसको नाम देते हैं लानोस, और ब्राजील के पठार पर जो सवाना क्षेत्र है उसे नाम देते हैं कैंपोस। क्लियर? शीतोष्ण घास के मैदानों का हम देख लेते हैं। शीतोष्ण घास के मैदान मतलब विषुवत रेखीय क्षेत्र और ध्रुवीय क्षेत्रों के मध्य के क्षेत्रों को हम शीतोष्ण जलवायु का क्षेत्र कहते हैं। ऐसे क्षेत्रों में जहां बारिश कम होनी चाहिए, शर्त क्या है, बहुत ज्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए। फिर से सुन लीजिए, विषुवत रेखीय जलवायु और ध्रुवीय जलवायु के बीच के क्षेत्र में जहां शीतोष्ण जलवायु का क्षेत्र पाया जाता है, ऐसे क्षेत्र जहां वर्षा की मात्रा काफी कम होती है वहां पर लंबे मुलायम घास के छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं। छोटे छोटे और मुलायम घास के मैदान, कठोर नहीं होते हैं। ऐसे घास के मैदान छोटे छोटे घासें होती हैं और मुलायम होती हैं। जैसे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में रॉकी पर्वत के पूर्वी ढाल वृष्ट छाया प्रदेश है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी भाग में रॉकी पर्वत है, रॉकी पर्वत के पूरब में वृष्ट छाया प्रदेश है, वहां वर्षा नहीं होती है, आपने पढ़ा होगा। तो ऐसे क्षेत्रों को हम प्रेयरी क्षेत्र कहते हैं। शीतोष्ण घास के मैदानों को हम क्या कहते हैं? प्रेयरी क्षेत्र कहते हैं। शीतोष्ण घास बायोम को दो भागों में बांटा जाता है, स्टेपी, प्रेयरी। स्टेपी बिल्कुल शुष्क होता है, प्रेयरी में थोड़ी बहुत वर्षा होती है, ये अंतर है। प्रेयरी में थोड़ी बहुत आर्द्रता होती है, जबकि स्टेपी अर्ध शुष्क होता है, मतलब बिल्कुल सूखा रहता है। यहां पर पानी बहुत कम है, इसलिए घास छोटे-छोटे होते हैं। स्टेपी में घास की लंबाई 15 से लेकर 20 सेंटीमीटर के बीच रहती है। हाँ, स्टेपी में चूंकि वर्षा बिल्कुल नहीं होती, इसलिए घास की लंबाई 15-20 सेंटीमीटर, जबकि प्रेरी में अपेक्षाकृत थोड़ी बहुत वर्षा हो जाती है, इसलिए घास थोड़े लंबे होते हैं। यहाँ घास की लंबाई 40 से 45 सेंटीमीटर होती है। क्लियर? स्टेपी यानी कम वर्षा वाले क्षेत्र जो छोटे घास का मैदान है, स्टेपी मतलब अर्धशुष्क। स्टेपी का जो मैदान है, मतलब ये भी एक चीज समझ लीजिए आप, ये दोनों शीतोष्ण हैं, दोनों शीतोष्ण यानी विषुवतीय और ध्रुवीय क्षेत्र के मध्य में उगते हैं, दोनों शीतोष्ण हैं। ये बिल्कुल सूखा है, यहाँ थोड़ा बहुत आर्द्रता प्राप्त हो जाती है। जो स्टेपी घास का मैदान है वो रूस में पाया जाता है और रूस के दक्षिणी पश्चिमी भाग में लगा हुआ यूक्रेन है। रूस और रूस के दक्षिणी पश्चिमी भाग में रूस से लगा हुआ यूक्रेन है। रूस और यूक्रेन में चेरनोजम मिट्टी का क्षेत्र है, इसको ऐसे लिखेंगे चेरनोजम। वहां पर चेरनोजम मिट्टी का क्षेत्र है जो दुनिया की सबसे उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है। भारत में काली मिट्टी से इसकी तुलना की जाती है क्योंकि इसका रंग काला होता है। चेरनोजम मिट्टी का रंग काला होता है, इसलिए भारत की काली मिट्टी से इसकी तुलना की जाती है। तो दुनिया की कुछ उपजाऊ मिट्टियों में से एक है, ये रूस और यूक्रेन में पाया जाता है। तो रूस और यूक्रेन में चेरनोजम मिट्टी के क्षेत्रों में स्टेपी घास का मैदान विकसित हुआ है। वहीं प्रेरी, लंबे घास, लंबे और मुलायम घास का मैदान, ये विशेष रूप से उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पाया जाता है। रॉकी पर्वत के पूर्वी क्षेत्रों में जो मैदानी क्षेत्र है वहां पर स्टेपी घास का मैदान पाया जाता है। ये चरागाह का काम करता है पशुओं के लिए। तो घास का मैदान है, इसको विशेष रूप से उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी कहते हैं। हाँ, दुनिया में जहां भी ऐसी जलवायु है वहां पर ये घास के मैदान जरूर पाए जाएंगे। जैसे दक्षिण अमेरिका में पंपास, दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अमेरिका में अर्जेंटीना में पंपास, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स और न्यूजीलैंड में कैंटरबरी। आप मैप को ध्यान से देखेंगे तो चाहे प्रेरी का क्षेत्र हो, अमेरिका का प्रेरी क्षेत्र हो या पंपास, वेल्ड, डाउन्स, कैंटरबरी, ये सभी एक ही कटिबंध में स्थित हैं।
विषुवत रेखा से उतनी ही दूरी पर स्थित है, चाहे उत्तरी गोलार्ध में हो चाहे दक्षिणी गोलार्ध में। कहने का आशय है कि ये सभी घास के मैदान विषुवतीय और ध्रुवीय क्षेत्रों के मध्य में है। प्रेरी उत्तरी गोलार्ध में है और ये सब दक्षिणी गोलार्ध में है। यानी ये सभी प्रेरी घास मैदान का ही अलग अलग नाम है, ये सभी प्रेरी घास के मैदान है। जैसे सवाना को यहाँ कैंपोस और लानोस कहते हैं, वैसे ही प्रेरी को अर्जेंटीना में पंपास, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स और न्यूजीलैंड में कैंटरबरी कहते हैं। मिट्टी यहाँ की उपजाऊ होती है, है ना। उपजाऊ मिट्टी होने के चलते खेती कृषि योग्य है, जमीन यहाँ का कृषि योग्य होता है। इसका परिणाम है कि अधिकतर देशों में जहाँ भी प्रेरी घास मैदान पाया जाता है उन पूरे क्षेत्रों को खेती कृषि क्षेत्रों में तब्दील कर दिया गया है। विशेष रूप से गेहूं और मक्का की खेती यहाँ व्यापक पैमाने पर होती है। दुनिया में जितने भी प्रेरी क्षेत्र हैं वहाँ पर गेहूं और मक्का की खेती होती है। चूँकि मुलायम घासें हैं जो कि पशुओं के लिए महत्वपूर्ण आहार होता है, इसलिए ऐसे क्षेत्रों में पशुपालन का भी खूब विकास हुआ है। तो स्वाभाविक रूप से डेयरी उद्योग, जैसे डेयरी उद्योग में दूध, पनीर, घी, चॉकलेट वगैरह इन सब चीज़ों का खूब डेवलपमेंट हुआ है। तो दुनिया में जो भी प्रेरी मैदान है वहाँ पर कृषि उन्नत अवस्था में, पशुपालन उन्नत अवस्था में, डेयरी उद्योग, मांस उत्पादन है ना, मांस भी खूब पशु है तो मांस भी उत्पादित होगा। जैसे शिकागो, शिकागो ग्रेट लेक्स के किनारे है, किस झील के किनारे है अमेरिका में बताइए, तो वो पूरा का पूरा पशुपालन का क्षेत्र है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा मांस उत्पादन, मांस प्रसंस्करण, जो डिब्बा बंद मांस होता है वो कहाँ होता है? मांस प्रसंस्करण दुनिया में सबसे ज़्यादा शिकागो में होता है। तो इसी तरह अर्जेंटीना में भी जो पंपास वाला क्षेत्र है वहाँ भी खूब मांस उत्पादन होता है, डिब्बा डिब्बा बंद मांस उत्पाद का निर्यात होता है दुनिया भर में वहां से। मरुस्थली बायोम, मरुस्थली बायोम महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में डेवलप होते हैं। दुनिया में महाद्वीपों के जो पश्चिमी क्षेत्र हैं, दोनों गोलार्धों की बात कर रहा हूं, ग्लोब के दोनों गोलार्धों में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में 30 से 35 अक्षांशों के मध्य मरुस्थल का विकास हुआ है। दो बातें हैं, एक तो महाद्वीपों के दोनों गोलार्धों में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में, दूसरा पश्चिमी भागों में 15 से 35 अक्षांशों के मध्य मरुस्थल का विकास हुआ है। क्यों? पहली बात, इसके दो कारण हैं। पश्चिमी तट पर ठंडी समुद्री जलधाराओं का प्रवाह होता है। आप एटलस खोल के देखिए, आप जलधारा वाला जब एटलस खोल के देखेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि सभी महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में ठंडी जलधाराएं प्रवाहित हो रही हैं। तो ठंडी समुद्र में वाष्पीकरण नहीं हो पाता, इसलिए महाद्वीपों के पश्चिमी तट पर वर्षा भी नहीं हो पाती, इसलिए मरुस्थली क्षेत्रों का विकास हुआ है। दूसरा कारण क्या है?
ये मरुस्थलीय क्षेत्र अधिकतर 15 से 35 अंश अक्षांश के मध्य है, क्योंकि ये अक्षांश उपोष्ण उच्च वायुदाब के क्षेत्र हैं। विषुवत रेखा पर उच्च तापमान के चलते हवाएँ गर्म होकर ऊपर उठती हैं, जिससे वर्षा होती है। हवा ऊपर उठती है तो वर्षा होती है। लेकिन विषुवत रेखा पर ऊपर उठने वाली हवाएँ दोनों ध्रुवों की ओर चल देती हैं। विषुवत रेखीय क्षेत्रों में ऊपर उठने वाली हवाएँ जब ऊपरी वायुमंडल में पहुंचकर दोनों ध्रुवों की ओर चल देती हैं तो 30 से 35 अंश अक्षांशों के मध्य हवाएँ पुनः धरातल पर उतरती हैं, जिससे 30 से 35 अंश अक्षांशों के मध्य उपोष्ण उच्च वायुदाब क्षेत्रों का विकास होता है। वर्षा हमेशा निम्न वायुदाब क्षेत्रों में होती है, जैसे विषुवत रेखीय क्षेत्र। उपोष्ण उच्च वायुदाब क्षेत्रों में वर्षा नहीं होती क्योंकि हवाएँ नीचे उतर रही हैं, इसलिए वहां पर वर्षा नहीं होती। आकाश हमेशा बादल रहित और साफ होता है। आकाश हमेशा बादल रहित और साफ होता है उच्च दाब क्षेत्रों में, इसलिए वहां पर वर्षा नहीं होती। यही कारण है कि सभी महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में 15 से 35 अंश अक्षांशों के मध्य मरुस्थली बायोम का विकास हुआ है। मरुस्थली बायोम विश्व भर के 40 प्रतिशत भाग पर पाया जाता है, जिनमें से सबसे बड़ा मरुस्थली बायोम है सहारा। सहारा मरुस्थली बायोम का क्षेत्रफल है चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर। भारत के थार मरुस्थली बायोम का क्षेत्रफल है दो दशमलव छह लाख वर्ग किलोमीटर। मरुस्थल गर्म भी हो सकते हैं, ठंडे भी हो सकते हैं। गर्म मरुस्थल जैसे थार, गर्म मरुस्थलों में ज्यादातर रेत होता है, ठीक है। ठंडा मरुस्थल, शीतल मरुस्थल जैसे लद्दाख, यहाँ पर बर्फ होती है, या तो बर्फ रहेगी या बर्फ मुक्त हो जाएगा गर्मियों में, लेकिन बारिश नहीं होगी। क्लियर? यानी दोनों क्षेत्र ऐसे हैं जहां बारिश नहीं होती है। थार में बारिश क्यों नहीं होती है आपको पता ही है, क्योंकि मानसून वहां पे पहुंच ही नहीं पाता, अरावली पर्वत उसे रोक लेती है, या फिर मानसून वहां तक पहुंचते पहुंचते अपनी सारी नमी दिल्ली तक गिरा चुका होता है। दिल्ली के बाद है थार मरुस्थल, वहां पे पहुंचता भी है तो उसमें नमी की कमी हो जाती है, इसलिए वर्षा नहीं होती है। लद्दाख में बारिश क्यों नहीं होती है? बंगाल की खाड़ी की शाखा कलकत्ता से होते हुए उत्तर भारत के मैदान में पहुंची, उत्तर भारत के मैदान पहुंची तो फेरल के नियम के अनुसार अपनी दाईं तरफ घूम गई, उत्तरी गोलार्ध में दाईं तरफ घूम गई, दाईं तरफ घूमी तो शिवालिक पर्वत से टकराई, सारी वर्षा शिवालिक पर्वत से टकराकर सारी नमी शिवालिक के ढाल पर और उत्तर भारत के मैदान में गिरा देती है। शिवालिक के बाद है लघु हिमालय, लघु हिमालय के बाद है वृहद हिमालय, वृहद हिमालय के बाद है लद्दाख। शिवालिक के उत्तर में लघु, लघु के उत्तर में वृहद और वृहद के उत्तर में लद्दाख। सोचिए, तो मानसून वहां तक पहुंच नहीं पाता है लद्दाख के क्षेत्र तक, शिवालिक के ही ढाल पे सारी वर्षा हो जाती है, इसलिए लद्दाख एक वृष्टि छाया प्रदेश है। लद्दाख कैसा क्षेत्र है? मतलब पर्वत के पीछे का क्षेत्र है, इसलिए वहां वर्षा नहीं होती है। तो ये ठंडा क्षेत्र है, इसलिए पहाड़ों पर्वत पे ऊंचाई पर स्थित है लद्दाख, इसलिए काफी ठंडा है क्योंकि वायुमंडल ऊपर ठंडा होता है। तो ये गर्म मरुस्थल है, शीत मरुस्थल है। तो यहाँ के पौधों में केवल झाड़ियां उगती हैं, चाहे गर्म मरुस्थल हो या शीत। शीत मरुस्थलों में तो वनस्पति बिल्कुल ही नहीं पाई जाती, गर्म मरुस्थलों में ज़्यादातर झाड़ियां उगती हैं। मैं थार की बात कर रहा हूँ या सहारा की बात कर रहा हूँ। वनस्पतियाँ सॉरी झाड़ियाँ उगती हैं, पौधों में पत्तियाँ नहीं होती हैं, होती भी हैं तो बहुत छोटी छोटी होती हैं।
पौधों के, ज़्यादातर पौधों के जो पत्ते होते हैं और तने होते हैं काफ़ी मांसल होते हैं। ज़्यादातर पौधों के पत्ते और तने यहाँ पर काफ़ी मांसल होते हैं और पौधे अपने पत्तों और तनों में पानी संचित करके रखते हैं, है ना, ताकि शुष्क मौसम में उस पानी का वो उपयोग कर सकें। शुष्क मौसम मतलब जब बारिश न हो रही हो तो पानी कहाँ से मिलेगा, इसलिए पानी इकट्ठा कर लेते हैं वो, ताकि शुष्क मौसम में उस पानी का उपयोग कर सकें और जीवित रहें। तो जो शाकाहारी जंतु इन्हें खाकर पानी की कमी पूरी करते हैं, तो पौधों के ऊपर संकट आ गया। परिणाम स्वरूप पौधों ने कांटे विकसित कर लिए धीरे धीरे। यही कारण है कि यहाँ पे जो मांसल पत्ते होते हैं, मांसल तने होते हैं, उन पर ढेर सारे कांटे निकले होते हैं और जहरीले कांटे होते हैं। थोड़ा भी छुआ और चुभा तो हालत खराब कर देंगे। ठीक है, तो अपनी सुरक्षा के लिए कांटों का विकास कर लिया गया। यहाँ पे लिखा हुआ है शाकाहारी से पानी की पूर्ति करते हैं, इसलिए सुरक्षा के लिए कांटों का विकास हो गया है। वर्षा चूंकि 30 सेंटीमीटर से कम होती है, इसलिए जमीन में भी पानी कम ही होता है। यहाँ पे जमीन में नमी कम से कम मात्रा में पाई जाती है, तो जड़ों को पानी एक जगह से नहीं मिल पाता, तो यहाँ के पौधों की जड़ें पानी की तलाश में दूर दूर तक जाती हैं, फैल जाती हैं, है ना। पानी की तलाश में यहाँ की जड़ें नीचे भी खूब दूर तक जाती हैं और चारों तरफ छितरा जाती हैं बिल्कुल। तो मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पतियों का जो जड़ तंत्र होता है वो काफी सुविकसित होता है। मरुस्थलीय क्षेत्रों के जो जंतु होते हैं वो भी पर्यावरण से अनुकूलित हो गए हैं, जैसे रात्रिचर हो गए हैं। दिन में धरातल बहुत गर्म गर्म हो जाता है सूर्य की रोशनी से, तो दिन में धरातल गर्म है तो दिन में वो अपने अपने बिल में घुस जाते हैं या पेड़ों के नीचे सो जाते हैं, और जब रात होगी तो टहलने घूमने या भोजन करने या शिकार करने के लिए निकलते हैं। तो स्वभाव से रात्रिचर हो गए हैं। यहाँ के प्राणियों की टांगें काफ़ी लंबी होती हैं, जैसे ऊंट। क्यों? ताकि गर्मी से बच सके। धरातल काफ़ी तप्त होता है, गर्म होता है, उस गर्मी से बचने के लिए इनके टांग लंबे हो गए हैं। गाढ़े मूत्र का उत्सर्जन करते हैं ताकि शरीर से कम से कम पानी निकले। थार मरुस्थल कोई अलग थलग मरुस्थल नहीं है, बल्कि सहारा मरुस्थल का ही पूर्वी विस्तार है। कैसे? सहारा मरुस्थल के पूर्व में अरब का मरुस्थल है, सऊदी अरेबिया वाला। सहारा मरुस्थल के पूर्व में अरब का मरुस्थल, अरब मरुस्थल के पूर्व में फारस का मरुस्थल, मतलब जो ईरान में है, और ईरान के फारस मरुस्थल के पूर्व में पाकिस्तान का मरुस्थल। पाकिस्तान का मरुस्थल कौन सा है? थार है। थार मरुस्थल पाकिस्तान में भी है, भारत में है। क्लियर? भारत में भी है और पाकिस्तान में भी फैला हुआ है। तो थार का मरुस्थल वास्तव में सहारा, अरब और फारस के मरुस्थलों का ही पूर्वी विस्तार है। अरावली के पश्चिम में है। अरावली राजस्थान को बीचों बीच उत्तर दक्षिण में काटती है। राजस्थान के, गुजरात के पालनपुर से निकलती है अरावली और उत्तर में राजस्थान को बीचों बीच काटते हुए दिल्ली तक पहुंचती है। तो अरावली पर्वत के पश्चिम का जो राजस्थानी क्षेत्र है वो पूरा का पूरा मरुस्थली है, वो थार का मरुस्थल है। थोड़ा बहुत ही ये दक्षिणी पंजाब, पश्चिमी हरियाणा और उत्तरी गुजरात, इन क्षेत्रों में भी थार का मरुस्थल फैला हुआ है।
थार के मरुस्थल में वनस्पतियां नहीं उग पाती हैं, कारण यह है बालू के टीले, हवा के बहाव के चलते जगह जगह बालू के टीले हवा के बहाव से इकट्ठे हो जाते हैं। और यहाँ की खूबी होती है कि हवा एक ही दिशा में साल भर बहती रहेगी। एक ही दिशा में बहने के चलते क्या होता है, जो बालू के टीले होते हैं हवा के बहाव की दिशा में धीरे धीरे खिसकते रहते हैं, क्योंकि हवा बालू को उड़ाती रहती है। हवा बालू को जैसे जैसे आगे की तरफ उड़ाती हुई चलेगी तो ये बालू के टीले भी धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ते रहते हैं। तो गति करते हुए बालू के टीलों या बालू का स्तूप को ही हम क्या कहते हैं, बरखान कहते हैं। गति करते हुए या चलायमान बालू का स्तूपों को हम क्या कहते हैं, बरखान कहते हैं। तो चूंकि बालू का स्तूप गति करते रहते हैं इसलिए वनस्पतियां उगती भी हैं तो बालू का स्तूप में दब जाती हैं, इसलिए भी यहाँ पर वनस्पतियां नहीं पाई जाती। ये हो गया बायोम के अंतर्गत स्थलीय बायोम। स्थलीय बायोम के बाद हम पढ़ेंगे जलीय बायोम। जलीय बायोम के अंतर्गत हम खुला समुद्र बायोम पढ़ेंगे। खुला समुद्र बायोम के, के अंतर्गत हम आ, उसके बाद हम पढ़ेंगे संक्रमणकालीन बायोम, फिर ताजे जल का बायोम। इसके अंतर्गत हम ज्वार नदमुख, डेल्टा बायोम, एस्चुअरी बायोम, इसके अलावा मैंग्रोव वन क्षेत्र बायोम, आर्द्र भूमियों का बायोम, इन सभी क्षेत्रों का अध्ययन करेंगे। उसके बाद फिर हम जीवमंडल अध्याय पढ़ेंगे। जीवमंडल यानी वायुमंडल, जलमंडल और स्थल मंडल का वो मिलन बिंदु जहाँ पर जैविक विविधता सबसे ज़्यादा पाई जाती है। जीवमंडल के बाद हम जैविक विविधता पढ़ेंगे और जैविक विविधता के बाद उसी में हम पढ़ेंगे जैविक विविधता का संरक्षण, ह्रास और उसका संरक्षण, बचाव के उपाय वैश्विक स्तर पर भी और भारत में भी। उसके बाद हम प्रदूषण वाले अध्याय में चल चलेंगे। तो आप जिस तरह से मैं बताता जा रहा हूँ, लिखवाता जा रहा हूँ, इसको हूबहू इसी तरह से नोट करते जाइए, समझ में आ जाएगा तो क्वेश्चन आड़ा तिरछा भी पूछेगा, हल कर देंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।